हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है आयुर्वेद के ऊपर है, आयुर्वेद से रिलेटेड है। एक बहुत ही लाइलाज बीमारी है जो कि मतलब बहुत फैल चुका है। ऐसा शायद कोई हो जिसके पास ये बीमारी ना हो, जिसको कहते हैं बवासीर। तो बवासीर का एक बहुत ही बेहतरीन आयुर्वेद नुस्खा लेकर के हम आए हैं आप लोगों के सामने, ठीक। वैसे तो देखिए यूट्यूब पर बहुत से चैनल आपको मिल जाएंगे। इसके लिए लोग बोलते हैं कि दो खुराक में जड़ से ख़त्म हो जाएगा, चार खुराक खाओ ख़त्म हो जाएगा, दस दिन में ख़त्म हो जाएगा, दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमारा जो टॉपिक है दोस्तों, ये फेंकने वाला टॉपिक नहीं है, हम फेंकते नहीं हैं, ठीक है। क्योंकि आयुर्वेद में जो भी दवाएं बनी हैं किसी भी बीमारी की हो, एक्स वाई जेड, तो उनका जो है कोर्स होता है, ठीक है। बिना कोर्स के आयुर्वेद की दवा नहीं होती है। ऐसी कोई दवा बनी ही नहीं आयुर्वेद में या घरेलू नुस्खा में, ऐसी कोई दवा नहीं बनी है कि जिसको मतलब आप दो खुराक खाओ और बीमारी जो है जड़ से ख़त्म हो जाए, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर ऐसी दवा किसी के पास है तो भाई प्लीज़ मेरे को बता देना, ठीक है। तो ऐसी कोई दवा नहीं बनी है। आयुर्वेद में कोई भी दवा हो उसको संयम से लेना पड़ता है और उसके साथ परहेज भी करना पड़ता है, ठीक है। और आयुर्वेद दवाओं का कोर्स कम से कम चालीस दिन से लेकर के तीन महीने तक का कोर्स होता है। कोई भी बीमारी हो, कोई भी दवा हो, कम से कम चालीस दिन नहीं तो तीन महीने का कोर्स होता है। तीन महीने का कोर्स आप कर लेते हो, उसके बाद बीमारी कितना ठीक हुआ, ठीक है, उसके हिसाब से फिर आगे पीछे अगर सही हो जाता है तो उस दवा को रोक दिया जाता है, नहीं तो बढ़ा करके एक महीने दो महीने और चलाया जाता है। हाँ, ये है कि आयुर्वेद जो है थोड़ा लेट से काम करता है, जैसे कहने का मतलब है वो अपना जगह बनाता है, ठीक है, अपना पावर जमाता है। जब उसका पावर पकड़ में आ जाता है, बीमारी को पकड़ लेता है, उसके बाद फिर वो जड़ से साफ कर देता है, ठीक है। तो हम जो नुस्खा बताने जा रहे हैं बहुत ही बेहतरीन है और बहुत ही सरल है, ठीक है। आप अपने घर पर इसको बना सकते हो, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए और जो है बेल आइकन को दबाइएगा, क्योंकि बेल आइकन को अगर दबाते हैं, चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो आगे आने वाला हर न्यू वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगा। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं।
देखिए, ये जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये है नीम का पेड़ है, ठीक है। तो आपको जो है नीम के जो फल होते हैं, ठीक है, उनके बीज होते हैं, गिरी, उसको जो है लेना है, ठीक है। हरा वाला नहीं लेना है, वो जब पक जाते हैं तो सब टूट करके गिर जाते हैं, ठीक है। तो उनके जो बीज की गिरी होती है उसको लेना है। तो मान लीजिए सौ ग्राम गिरी है नीम की, ठीक है, और उसमें जो है सौ ग्राम शक्कर डालना है। दोनों को खूब अच्छी तरह कूट दें, ठीक है। और कूटने के बाद खूब बढ़िया पाउडर उसको बना लें और उसके बाद उसको जो है एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम ताज़े पानी के साथ खाना खाने के बाद लें, बराबर लें, नियमित रूप से लें, ठीक है। और इसको लेने से आपको जब दो चार दिन ही आप इसको लेने लगेंगे तभी आपको आराम होने लगेगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और एक होता है मकोय होता है, हमारे इधर बोलते हैं उसको, ठीक है। तो उसका तो पौधा नहीं है हमारे पास प्रेजेंट टाइम में, वो छोटे-छोटे फल होते हैं उसको, उसके जो है काले-काले होते हैं, मकोई बोलते हैं, और हमारे इधर उसको बुलबुल बोलते हैं, छोटा वाला बोलते हैं, ठीक है। तो कहीं भी आपको मिल जाएगा। और ये जो है नीम का पत्ता, दोनों का रस बराबर मात्रा में निकाल लें और निकालने के बाद इसको कॉटन से जो है मस्से पर लगाएं, बराबर दिन में दो बार चार बार जब भी आपको टाइम मिलता है तो उसको लगाएं, सोते समय भी लगाएं, ठीक है। वो मस्से जो है टूट करके गिर जाएंगे। ये बहुत ही गारंटेड इलाज है, बहुत ही अच्छा है, बिना पैसे का है, कोई इसमें जो है दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो इसको आप इस्तेमाल करिए। और किसी भी टॉपिक पर अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये नुस्खा है, फिर जो है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसके साथ साथ मैं कहना चाहूँगा कि दवा का सेवन करते समय आप परहेज़ भी करें, क्योंकि दवा से ज़्यादा परहेज़ की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो बवासीर में आप जैसे लाल मिर्चा, गरम मसाला और चिकन, मछली, ये सब चीज़ें नहीं खाना है। जितना हो सके सादा भोजन करिए, ठीक है। हरी पत्तेदार सब्जियां खाइए, और अगर खिचड़ी आप खा सकते हैं तो और बेटर है, ठीक है, तो उसको खाइए। लेकिन गरम मसाला, लाल मिर्चा, ये सब तो कत्ती नहीं खाना है, क्योंकि अगर परहेज़ आप नहीं करते हो तो दवा काम नहीं करेगा। आयुर्वेद की दवा जो है केवल परहेज़ पर ही चलती है, ठीक है। अगर परहेज़ आप करते हो तो दवा हंड्रेड परसेंट काम करेगा, अगर आप परहेज़ नहीं करते हो तो दवा काम तो करेगा लेकिन बीमारी ख़त्म नहीं हो पाएगा। तो आप दवा लेने के साथ साथ परहेज़ भी करिए, ठीक है।
तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, आगे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, ओके, थैंक यू।